Hello good evening everyone, क्या हाल चाल है? अगर मैं लाइव हूं तो जल्दी से मुझे चैट सेट में, चैट सेक्शन में बताओ। चलो सब कुछ चीज क्लियर है। Hello Manishi, hello Mahak, hello Krapsi, hello Prashant, hello Raghav, hello Deepak, good evening everyone, good evening. तो काफी रात हो चुका है, ठीक है, मैं सो गया था। जो अभी इशू हुआ था ना, मैंने बताया थोड़ी देर पहले टेलीग्राम पे बताया, मुझे लगा लाइट वगैरह आनी है नहीं। क्या हो रहा था प्रॉब्लम, इन्वर्टर जो है उसमें छह बैटरी लगी हुई है, तो उसमें एक बैटरी जो है ना वो काम करना बंद कर दिया। ये दो तीन दिन पहले भी इशू आया था, मुझे लगा लाइट तो रहेगी रहेगी, तो मैंने अभी कंपनी में बात भी नहीं की थी कि वो इशू वगैरह वगैरह रिजॉल्व करने के लिए। तो लाइट इसके बाद आया है थोड़ी देर पहले, लगता है बीस मिनट पहले लाइट आया, जब मैंने तुमको इन्फॉर्म किया पंद्रह मिनट पहले उस समय। तो सब कुछ तो सही है, क्योंकि कल अगर ये सेशन होगा ना तो इसका कोई वैल्यू है नहीं, ये तुम्हें भी पता है, क्योंकि आज जो क्रेज रहता है ना एग्जाम को देने के बाद, वो होती है बड़ी बात। और मैंने इसके लिए मेहनत बहुत की है, मुझे लगा बस ये मेहनत जो है ना व्यर्थ नहीं जाना चाहिए। देखो हर एक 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 क्वेश्चन का जो है कौन से क्लास से पूछा गया है, कौन से चैप्टर से पूछा गया है, कौन से पेज नंबर से पूछा गया है, बिल्कुल एक एक क्वेश्चन का एनालिसिस किया हुआ है। तो सोचा तुम्हारे साथ तो शेयर करना चाहिए पूरी तरीके से, क्योंकि दो जो बच्चे 2022 में छूट गए हैं, किसी भी कारण से सिलेक्शन नहीं हुआ, चाहे फिजिक्स का प्रॉब्लम हो, केमिस्ट्री का प्रॉब्लम हो, बायोलॉजी का प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम तुम्हारे साथ रहा, 2023 में ऐसी गलतियां नहीं करनी है, वही सब चीजें तो आज सीखनी है। आखिर एनसीईआरटी में कैसे एग्जामिनर पेपर सेट कर रहा है, मैंने बताया जैसा पेपर पूरी तरीके से बदल चुका है। 2010 से तो पेपर मैं देख रहा हूं, 2010 से लेकर 2022 तक का जो पेपर, 21 तक का जो पेपर था बिल्कुल अलग था। 2022 का पेपर बिल्कुल अलग है। इतना लेंदी पेपर आज तक बायोलॉजी का कभी सेट नहीं किया गया था और इस बार ऐसा पेपर आया है। ठीक है, तो मेरे पास कोड तो R2 है, तुम्हें उससे मतलब है नहीं, मैं अभी क्वेश्चन डिस्प्ले करता चलूंगा। तुम्हारे पास एनसीईआरटी दोनों होनी चाहिए। टाइम लगेगा, एक एक क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे और तुम्हें दिखाऊंगा एनसीईआरटी में चीजें कहां से पूछी गई हैं। ये क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है और ये है क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी। ठीक है, दो एनसीईआरटी तुम्हारे पास भी अभी अवेलेबल होगी तुम्हारे टेबल पे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के इस जबरदस्त सेशन को। अभी इसमें क्या-क्या करने वाले हैं, NCERT PROOF दूंगा एक एक क्वेश्चन का, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी से आए हुए हैं, सारे के सारे। हर एक क्वेश्चन का एनालिसिस होगा और उसका सॉल्यूशन मिलता रहेगा पूरे बायोलॉजी का, जो आज का पेपर है NEET 2022 का। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तुम ट्राई करना पहले आंसर देने का, ठीक है, पहले आंसर देने का ट्राई करना। पहला क्वेश्चन पूछा गया है, cleistogamous flowers are invariable autogamous, cleistogamy is disadvantageous as there is no chances for cross pollination. बताओ आंसर क्या आ रहा है। ये पहला क्वेश्चन था are to set का, है ना, are to set का ये पहला क्वेश्चन था। आंसर आना चाहिए सबका टू। आंसर सबका क्या आना चाहिए? टू आना चाहिए। Both statement one and two are correct. एक एक क्वेश्चन का एनालिसिस होगा। आंसर तो इसका देख लिया तुम टू। क्लास ट्वेल्थ का chapter number two page number discuss करते हैं, तो पेज नंबर 28 पलट लो जल्दी से, पेज नंबर 28। बस साथ में ये काम करते चलना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल साथ में मेहनत लगेगी लेकिन तुम सीख जाओगे कि एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है। जल्दी से निकालो क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर पेज नंबर 28, निकाल लिए? अगर निकाल लिए तो ये लाइन को देखो, cleistogamous flowers are invariably autogamous as there is no chance of cross pollination. बात समझ में आ गई? बिल्कुल एक लाइन है ना, सेम वही लाइन। बस ये क्वेश्चन समझ में आ गया, दोनों के दोनों लाइन एनसीईआरटी के थे। अब चलते हैं अगले लाइन क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर दूसरा, ये क्वेश्चन है क्लास ट्वेल्थ का, तुम तब तक ट्राई करो। और ये पेज नंबर है 71, क्लास ट्वेल्थ का पेज नंबर 71। बिल्कुल एक एक क्वेश्चन देखना है। तो क्या तुम्हें लग रहा है कि पहला स्टेटमेंट यहां पे गलत है और दूसरा स्टेटमेंट यहां पे सही है? Mendel studied seven pairs of contrasting traits in pea plants and propose the laws of inheritance. पहला स्टेटमेंट तो सही होना चाहिए, पहला स्टेटमेंट तो सही है, दूसरा भी स्टेटमेंट इसमें सही है, तो आंसर इसका भाई टू जाएगा। ठीक है, आंसर इसका टू जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर है वो यहां पे तुम्हारा टू जाएगा। ठीक है, तो ओवरऑल अगर हम देखें तो देख लिए तुम क्लास ट्वेल्थ का पेज नंबर 71, जल्दी से चेक करो, क्लास ट्वेल्थ का पेज नंबर 71। क्या तुम्हें ये डब्बा दिख रहा है? ये बॉक्स एनसीईआरटी में बना हुआ ये दिख रहा है तुम्हें?
बोलो तो ये टोटल कितने, बात समझ में आ रही है? सेवन पेयर्स की अगर हम बात करें तो ये टोटल ट्रेट्स तो पेयर जितने हैं वो ट्रेट्स टोटल कितने होते हैं? फोर्टीन, लेकिन कैरेक्टर्स पूछे जाए तो वो टोटल सेवन होते हैं। तो देखो क्या किया एनसीईआरटी ने, ऊपर में बात किया चौदह और नीचे में बात कर रहा है सेवन, क्योंकि नीचे में बात करी जा रही है कैरेक्टर्स के बारे में। और तुम देखो ना सारे कैरेक्टर्स एक लिस्ट में लिखे हुए हैं, तो समझ गए, बगल में सेवन पेयर्स हैं और इधर टोटल सेवन है। क्लियर है? चलो तो इसका आंसर आ जाना चाहिए तुम्हारा टू का आंसर वन आ रहा है सबका? सबने देख लिया पेज नंबर सेवेंटी वन? जल्दी से बताओ। अभी एक बच्चे से मेरी बात चल रही थी, उसके मार्क्स आ रहे हैं सिक्स सेवेंटी फाइव। वो बच्चा दो साल से मेरे साथ पढ़ रहा था, क्लास इलेवेंथ भी उसने पूरा किया, क्लास ट्वेल्थ भी। नाम डिस्क्लोज करूंगा रिजल्ट के दिन। सिक्स सेवेंटी फाइव मार्क्स उसके आ रहे हैं। बड़ा खुशी हुआ भाई कि हाँ मेहनत रंग लाई। दो साल का वो क्लासरूम का बच्चा था, ऑनलाइन क्लासरूम जो Unacademy का प्लस सेक्शन है उसका बच्चा था वो। ठीक है, चलो तो ये इसका आंसर क्या आ जाएगा तुम्हारा टू। आ जाओ थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री पूछा गया है not true regarding gel electrophoresis technique. Not true पूछा गया, ये भी क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन है। क्लास ट्वेल्थ का इलेवन नंबर चैप्टर है और मैं पेज नंबर बताता हूं तुम्हें, पेज नंबर बताता हूं। पेज नंबर है वन नाइन एट और दो सौ पे तुमको मिलेगा, वन नाइन एट और दो सौ पे तुम्हें मिलेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, आंसर क्या सबका आ रहा है? आंसर तुम्हारा फोर आना चाहिए। एक एक लाइन में तुम्हें दिखाता हूं। क्वेश्चन नंबर, पेज नंबर देखना जरा वन नाइन एट, पेज नंबर वन नाइन एट को देखो। वन नाइन एट का ये वाला सेक्शन देखो ना, ये जो है ना इसके बगल में इन लाइनों को पढ़ो, इसमें तीन लाइन ऊपर की मिल जाएगी, ये चौथी लाइन तुमको यहां पे मिलेगी। चौथी लाइन जो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन है ना वो तुमको यहां पे मिलेगी देखने को अगले पेज में। तो चौथे लाइन तो इससे मतलब ही नहीं रखता, ये तीन लाइन ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से मतलब रखती है। तो क्लियर होना चाहिए ये आंसर क्या है तुम्हारा थ्री का फोर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। Which one of the following plants show vexillary aestivation and diadelphous stamen? Diadelphous stamen ये क्लास इलेवेंथ के चैप्टर नंबर फाइव से पूछा गया है। आंसर है पाइसम सेटाइवम। पिछले क्लास में डिस्कस भी हुई थी, मोनोडेल्फस तो पी, डायडेल्फस, मोनोडेल्फस की बात करेंगे तो चाइना रोज, डायडेल्फस में पी, पॉलीडेल्फस में सीट्रस फ्रूट्स। ठीक है, तो आंसर तुम्हारा क्या आ रहा है भाई ये। ठीक है, एक काम मैं करता हूं, इसका जो पीडीएफ है ना, हर एक क्वेश्चन का जो पीडीएफ है ये मैं पीडीएफ ही तुम्हारे साथ शेयर कर दूँगा। अभी मैं एक एक क्वेश्चन को तुम्हें बताता चलता हूँ कि कहाँ से वो आ रही है, ठीक है। इसमें टाइम थोड़ा ज्यादा लग जाएगा। चलो भाई, तो 4 का आंसर आ रहा है 3, पाइसम सेटाइवम, ठीक है। तो ये तुम्हारा इससे क्वेश्चन था, मॉर्फोलॉजी से क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ पांचवा। कितनी बार क्वेश्चन ये हो चुका? 100 टाइप की अगर हम बात करें तो किसमें मिलेगी? ग्रास हॉपर्स में देखने को मिलेगा। डन। ये जेनेटिक्स का क्वेश्चन था तुम्हारा, बहुत ही सिंपल। बच्चे इतने डरते हैं जेनेटिक्स से, और जेनेटिक्स से बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 6, इसमें पूछा गया था इनकरेक्ट मैच। ये प्लांट डाइवर्सिटी का क्वेश्चन था, ये प्लांट डाइवर्सिटी का प्लांट किंगडम का। देखो ना क्या आ रहा है आंसर तुम्हारा, मैनिटॉल। अब तुम खुद बताओ ना जरा, मैनिटॉल हमने कितनी बार बात की है? माला, मैनिटॉल और लैमिनरीन की बात हमने की है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें मैनिटॉल और एक और आ जाएगा लैमिनरीन आ जाएगा, तो ये ग्रीन एल्गी दे रखा है ना, ग्रीन एल्गी तो जाएगा ही नहीं। क्वेश्चन नंबर 7, अच्छा एक चीज और, एक चीज और, इसमें जो गड़बड़ हुआ था ठीक हो गया ना। पहला का आंसर क्या है? 2, दूसरा का आंसर है 2, क्योंकि दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तीसरा का आंसर है 4, ठीक है, चौथे का आंसर है 3, ठीक है, चलो इधर तो सब ठीक था। इसका आंसर है 4, 6 का आंसर है 3, ठीक है। नेक्स्ट 7 में आ जाओ, चलो 7 में आ जाओ। Hydrocolloid carrageen is obtained from, क्या जाएगा आंसर? रोडोफाइसी ओनली। क्लियर है? Next question number 8, correct set of a statement पूछा गया है। अच्छा ये कई बार हम लोग बात कर चुके हैं, कल भी हुई थी बात। कैराजीन की बात करें तो रेड एल्गी और एल्जीन की बात करेंगे तो ब्राउन एल्गी जाएगा, ठीक है। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 8, करेक्ट सेट ऑफ स्टेटमेंट पूछा गया है, कौन सा इसमें से तुमको करेक्ट लग रहा है? Identify the correct set of a statement. किसके रिगार्डिंग पूछ रहा था? अरे यार गड़बड़ हो गया। पूछ रहा है ना प्रीडेशन के बारे में, प्रीडेशन के बारे में कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, ये तुमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। प्रीडेशन के बारे में कौन सा इनकरेक्ट है तो बताओ। प्रीडेशन की बात करेंगे तो एक को फायदा होगा दूसरे को नुकसान होगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, both the interacting species are negatively impacted. तो दोनों को अगर नुकसान हुआ तो वो प्रीडेशन कैसे? दोनों को नुकसान हुआ तो वो कंपटीशन है ना, क्योंकि दोनों को नुकसान हो रहा है। नेक्स्ट, समझ में आ गया? यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रीडेशन के बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है।
तो आंसर जाएगा तुम्हारा इसमें चार। Question number nine, identify the correct set of statements. Total पाँच स्टेटमेंट हैं और सारे के सारे मॉर्फोलॉजी से हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे तुम्हें चूज करना है। तो पता चल गया तुम्हें आंसर क्या जाना चाहिए, फोर। और देखते हैं जरा यहाँ पे अगर हम बात करें तो लीफलेट्स की जगह क्या होना चाहिए, स्टेम होना चाहिए। ये तुम्हारा बी वाला तो सही है, फिर सी भी सही है, पुंसिया फ्लैटेंड, ये भी राइजोपस भी तुम्हारा ये सही है, ठीक है। और बाकी सब एरियली की बात करें तो ये भी सही है। सिर्फ पहला गलत था क्योंकि यहाँ पे ये स्टेम का मॉडिफिकेशन होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेन, डायरेक्ट देखा एलनस, यहाँ लगाएँगे फ्रैंकिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन आंसर है तुम्हारा थ्री। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सेल डिवीजन के बारे में नेवर अकर्स। सेल डिवीजन की बात करें तो क्या इसमें मियोसिस देखने को मिलेगी? तो बिल्कुल नहीं। यहाँ पे पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स दे रखा है, ऐसा चीज हमें देखने को मिलता है कहां? मियोसिस में देखने को मिलता है। जब जाइगोटीन होती है उस समय साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बनता है, उस समय ये चीजें देखने को मिलती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, डायरेक्ट देखना था क्यूक्यूम्बर से रिलेटेड और फीमेल फ्लावर से रिलेटेड, तो डायरेक्ट इसमें आंसर क्या चला जाएगा, इथाइलिन। इथाइलिन से एक और क्वेश्चन आया था, जो रूट हेयर्स का सरफेस एरिया वाला क्वेश्चन था, वो भी इथाइलिन ही काम करता है। Question number thirteen, what is the net gain of ATP when each molecule of glucose is converted into two molecules of pyruvic acid? तो आंसर चला जाएगा टू। ऐसे होता है फोर, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा है, नेट गेन पूछा है। कल ही हमने किया है क्वेश्चन ये। Question number fourteen, the appearance of recombination nodule in homologous chromosomes during meiosis characterizes. थोड़ा सोचो, अपीयरेंस ये line as it is NCERT में है। जब मैं तुम्हें दूँगा ना ये पीडीएफ, जब मैं ये फोटोज शेयर करूँगा टेलीग्राम पे तुम्हारे साथ, तो देखना एक एक लाइन तुम्हें मिलेगी एनसीईआरटी में। मुझे उसमें टाइम लगता, मैं अगले दिन कर पाता। ये जो स्लाइड है ना, इसके बाद एनसीईआरटी का एक और स्लाइड लगा रहता जहाँ से वो क्वेश्चन आया था, तो काफी अच्छा तुम रिलेट कर पाते। वैसे आज टाइम इसमें ही चला गया सारा। चलो तो आंसर क्या जाएगा भाई, फोर जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Sites at which crossing over occurs. Fifteen में आ जाओ, एपोप्लास्टिक पाथवे एनसीईआरटी में राइट साइड में देखोगे ये लाइन लिखी हुई है सिम्प्लास्टिक के बारे में कि the movement is aided by cytoplasmic streaming. वहाँ पे जिक्र भी है हाइड्रिला लीफ की।
वहां पे हाइड्रिला लीफ की जिक्र है। Question number 16, girdling experiment was performed by plant physiologist to identify the plant tissue through which. तो गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट से यह पता चला कि फूड इज ट्रांसपोर्टेड। कल क्या हुआ ना, मैं गेस पेपर दे रहा था, तुम्हें याद होगा, 4-5 पेजेस मैंने डाले हैं। तो कल मैं ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स का लिख रहा था, कौन कौन सा टॉपिक तुम्हें दूं पढ़ने के लिए। लास्ट में सोच रहा था गर्डलिंग दूं या नहीं दूं, दूं या नहीं दूं, डाल दिया कि चलो ठीक है गर्डलिंग भी रहेगा, और गर्डलिंग से क्वेश्चन आया। बहुत साल पहले आया था गर्डलिंग से क्वेश्चन, ठीक है। तो कभी-कभी जो है ना, जो दिल कहता है वो सही हो जाता है, ठीक है। तो 16 का आंसर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, यहां पे दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं और दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी फोर प्लांट से रिलेटेड हैं, दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो इसमें अगर तुम देखोगे तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहां पे सही मिल रहे हैं, क्योंकि एक तो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट होता है और बाकी यहां पे बात करें तो एनसीईआरटी कहती है it is important to register here that mesophyll cells of C four plants lack rubisco enzyme, ध्यान रखना। चलो भाई, बहुत अच्छा किया देविका तुमने। चलो next, the process of translation of mRNA to proteins begins as soon as, जैसे ही वहां पे छोटा वाला पहले अटैच होगा फिर बाद में बड़े वाले की बात आएगी। तो the smallest subunit of ribosome encounters mRNA. ये भी लाइन लिखी हुई है, कई बच्चे बोल रहे थे ये लाइन एनसीईआरटी में है ही नहीं, ये लाइन तो देखना बनता है एक बार तुम्हें, ये लाइन देखना बनता है। पेज नंबर ट्वेल्थ क्लास के 115 पेज नंबर देखो, 115 पेज नंबर में ऊपर की line, when the small subunit encounters an mRNA, है ना। तो एनसीईआरटी में सारे के सारे क्वेश्चन थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 पूछा गया which one of the following is not true regarding the release of energy during ATP synthesis through chemiosmosis. Chemiosmotic hypothesis याद आ रहा होगा तुम्हें। तो कीमियोस्मोसिस की अगर हम बात करें तो यहां पर इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट की कभी बात थोड़ी होती है। जब कभी भी बात होगी तो प्रोटॉन ग्रेडियंट का बनना और प्रोटॉन ग्रेडियंट का टूटना, ये बात होती है। The flowers are zygomorphic in, इसका तो ट्रिक याद आया होगा तुम्हें एग्जाम में, पिया बिन कैसे रहेगी गुलमोहर, तो कैसिया और गुलमोहर बी और सी, आंसर आ गया तुम्हारा 3। समझ गए, पिया बिन कैसे रहेगी गुलमोहर, वो जागी जागी सी रहती है, तो जाइगोमॉर्फिक हम लोग यहां पे बोलेंगे। नेक्स्ट आ जाओ 21 में, पहला और ये दूसरा। Polymerase chain reaction is used in DNA amplification, ठीक है भाई, सही है, पीसीआर इस्तेमाल किया जाता है डीएनए एम्प्लीफिकेशन में। Ampicillin resistant gene is used as a selectable marker, बिल्कुल सही है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन हाँ एक्सप्लेन एक दूसरे को नहीं कर रहे हैं। सही तो हैं दोनों, लेकिन सोच कर देखो ना, कहां ये एम्पीसिलिन की बात और कहां ऊपर में पीसीआर की बात, तो दोनों बिल्कुल अलग हैं। 22 पे आओ, ये तो इन्वायरमेंटल इशू का क्वेश्चन है, डिवाइस का नाम बताना है, तो डिवाइस का नाम क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। कल ही क्वेश्चन हमने किया है, 99% तक ये पार्टिकुलेट मैटर को हटा लेता है। 23, इस क्वेश्चन में डाउट है। इस क्वेश्चन में क्या किया एनटीए वालों ने कि एक भी ऑप्शन सही दिया ही नहीं, क्योंकि तुम जब एनसीईआरटी पे देखोगे, ये है ना तुम्हारा, ये जब तुम एनसीईआरटी पे देखोगे क्वेश्चन नंबर 23 है ना, हाँ, पेज नंबर 90 पे देखना, पेज नंबर 91 पे देखना और पेज नंबर 93 पे देखना। आज खोजना इन स्टेटमेंट्स को, सारे मिल जाएंगे एनसीईआरटी में और पता चलेगा कि सारे के सारे सही हैं। इनमें से ऐसा तुम एक है ही नहीं जिसको तुम गलत कर सकते हो। तो इसमें क्या बोलेंगे? ऑल आर करेक्ट। अब देखो इस पे एनटीए तो जरूर मानेगा, बोनस करेगा इसे, ठीक है, ये सबके लिए बोनस होगा। जितने भी बच्चे आज बैठे थे एग्जाम में, करीब साढ़े अठारह लाख बच्चे बैठे थे, तो ये सबके लिए बोनस होगा ये। 24 में आओ, DNA polymorphism forms the basis of, ये भी एनसीईआरटी की लाइन है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वाले टॉपिक में, तो जेनेटिक मैपिंग भी और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, ये एनाटॉमी में लेफ्ट साइड में लिखी हुई है इन चीजों के बारे में। किसी को टिक नहीं करेंगे, छोड़कर आएंगे वो क्वेश्चन को। अगर ऐसे क्वेश्चन आगे आते हैं 2023 में तो छोड़कर आएंगे। इसका आंसर आएगा ए और बी, एक सिक्रीशन की बात, एक डिपोजिशन की बात। सिक्रीशन किन का? तो वेसल्स के ल्यूमेन में ये सब चीजें डाली जाएंगी, और डिपोजिशन किन का? टैनिन का, रेजिन का, ये सब एरोमेटिक कंपाउंड्स वगैरह होते हैं। मतलब ऐसे क्वेश्चंस ना पहले एनटीए नहीं बनाता था, पहले ऐसे क्वेश्चन आए ही नहीं है, है ना। तुम देख रहे होगे लेंदी पे लेंदी क्वेश्चन डाला गया है, मतलब तुम देखोगे तो पहला क्वेश्चन भी लेंदी, दूसरा भी लेंदी, है ना। ऐसे 109 नंबर क्वेश्चन भी लेंदी था, 9 नंबर क्वेश्चन इसमें जो था अभी, ठीक है। ऐसे कर कर एक 17 नंबर क्वेश्चन भी था लेंदी, 21 नंबर भी था लेंदी। इतने क्वेश्चंस आज तक कभी नहीं आए थे लेंदी। मैंने कहा ना पूरा पैटर्न चेंज हो चुका है, तो इसलिए क्वेश्चंस खूब प्रैक्टिस करने होंगे तब एनसीईआरटी पे मास्टरी आएगी।
नेक्स्ट आ जाओ 26 में, लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन, ये तो एनसीईआरटी का साफ डेटा है, लेस देन 7% का, और उसी के बगल में एक 13% का भी है जिससे ईस्ट पॉइजन मौत हो जाती है ना। 27 डज not show plasticity, तो प्लास्टिसिटी में एनसीईआरटी ने तीन चीजों की बात की है, मेज की बात नहीं की है, ठीक है, उसके जगह पे लार्कस्पर वगैरह की बात है, मेज की बात नहीं है, तो इसमें मेज चला जाएगा, ठीक है। हाँ, अगले क्वेश्चन में चलें। 2023 वालों को डरने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ पूरे साल भर रहूँगा, डरने की कोई बात नहीं है। 28 पे आओ, दो स्टेटमेंट लिखे हुए हैं, ये भी क्वेश्चन हमने कई बार प्रैक्टिस की है। स्टेटमेंट 1 पूरी तरीके से सही है, detritus is degraded into simpler, मतलब कॉम्प्लेक्स सबस्टांस सिंपल में टूट जाएगा। डिकम्पोजिशन फास्टर होगा जब लिग्निन रहेगा तो नहीं, जब शुगर सॉल्युबल सबस्टांसेस होंगे तब वो रहेगा फास्टर। तो पहला सही है, दूसरा गलत, पहला सही दूसरा गलत है ये, ठीक है। 29 पे आ जाओ। कल मैंने गेस पेपर में कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स के नाम लिखे थे, अगर वो एलिमेंट्स तुम पढ़कर गए होगे तो आराम से क्वेश्चन हो जाएगा। मैग्नीज तो कई बार बता चुका हूँ, मन कल का पानी तोड़ने का, तो ए का 4 आराम से दो एलिमिनेट कर लिए। आयरन की बात करें हम तो कैटालेज की बात आएगी, डी का आएगा तो 1 आएगा। लो आ गया तुम्हारा आंसर 3। क्वेश्चन नंबर 30, पॉलिनेशन के बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताएँ कौन सा लग रहा है। हाँ भाई, तो यहाँ पर क्या जाना चाहिए, मॉथ और बटरफ्लाई के जगह एनसीईआरटी लिखती है bees are the most dominant pollinating agent among insect. ये 30 क्वेश्चन तक हमारे हो गए। ये 30 नंबर क्वेश्चन तुम्हें मिल जाएगा पेज नंबर 30 पे, क्लास ट्वेल्थ के लेफ्ट साइड में ये चीजें देखने को मिल जाएँगे, ठीक है। 30 क्वेश्चन तक तो हो गया आराम से। सर आपके ट्रिक का क्राइटेरिया बहुत अच्छा है। हाँ मैं भी देख रहा था काफी सारे जो क्वेश्चन थे ना वो आराम से उसमें ट्रिक आ ही जा रहा था। जैसे एक मैनिटॉल में माला वाला ट्रिक जो है वो, मतलब कोई भी बच्चा क्वेश्चन कर रहा होगा ना तो वो ट्रिक को एग्जाम हॉल में पहले रिकॉल कर रहा होगा तभी वो क्वेश्चन हो पाएगा, है ना। कई बार जो बच्चे पढ़ चुके हैं मेरे साथ तो वो ऐसा करते होंगे, जैसे पिया बिन कैसे रहेगी गुलमोहर, लगभग सारे बच्चों को याद है ये चीज, है ना। फिर मैनिटॉल की बात करें तो माला वाला जो क्वेश्चन है, काफी सारे ऐसे हैं। चलो नेक्स्ट आते हैं 31 पे। क्लास ट्वेल्थ की मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स का क्वेश्चन है, चैप्टर नंबर 6 का। स्टेटमेंट्स को पूछा गया है, करेक्ट स्टेटमेंट कौन-कौन से इसमें देख रहे थे तुम्हें। देखो कल पूछा था तुमसे कि कितने होते हैं, तो 400 की जगह पे 200 होते हैं, तो ये तो ऐसे ही गलत था। ये काफी पॉपुलर क्वेश्चन था, लाइसिन और आर्जिनिन आता रहता है, ये भी सही है तुम्हारा। हेट्रोक्रोमेटिन है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स है तो इनएक्टिव रहेगा, यूक्रोमेटिन is loosely packed, तो देख लो आंसर क्या जा रहा है, ए सी डी। तीन स्टेटमेंट यहाँ पे पूरी तरीके से करेक्ट हैं।
Next question number 32, not a method of ex situ conservation. तीन जो है ना, तीन जो है एक्स सीटू कंजर्वेशन के हैं और नेशनल पार्क जो है वो इन सीटू का। मतलब पिछले 10 सालों के पेपर देखोगे ना, हर साल आता है एक्स सीटू इन सीटू, और इस बार दो क्वेश्चन आए थे एक्स सीटू इन सीटू से इस बार। नेक्स्ट आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, 33, आर्थ्रोपोड्स की बात करें तो काइटिन का बना हुआ होगा, बायोमोलिक्यूल्स की राइट साइड में मिल जाएगी तुम्हें। 34 बायोडायवर्सिटी से फिर से क्वेश्चन है। ये जितने भी होते हैं हमेशा बताता हूँ, H O A C, habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion और को एक्सटिंक्शन, ये सब के सब बायोडायवर्सिटी लॉस के ही टाइप होते हैं, जिनको हम एविल क्वार्टेट के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट 35 पे आ जाओ, the gaseous plant growth regulator is used in plants too. वही बताया था ना अभी, इथाइलिन वाला क्वेश्चन एक और आया था, यही है वो। रूट हेयर फॉर्मेशन, तो रूट्स हेयर्स बढ़ेंगे तो सरफेस एरिया भी बढ़ जाएगा। 36, इफ अ जेनेटिसिस्ट, कल एक क्वेश्चन करवाया है, याद करो, if a geneticist uses the blind approach for sequencing the whole genome of a organism followed by assignment of function to different segments, the methodology adopted by him is called as sequence annotation. ठीक है, 37 पे आ जाएं। 37 एनवायरमेंटल इशू से क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल सा है। सीएनजी के बारे में तुम्हें देखना था, जैसे इसमें मिलावट नहीं की जा सकती डीजल पेट्रोल की तरह, ये काफी अच्छा जलता है और ये काफी सस्ता होता है। ये डीजल इंजन वगैरह की बात एनसीईआरटी नहीं करती। जिस बच्चे ने एक एक लाइन एनसीईआरटी का पढ़ा होगा ना और साथ में खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए होंगे, उसे एक एक लाइन एनसीईआरटी की याद होगी, वो बच्चा 360 में 360 ला सकता था। पेपर लेंदी था, मैंने बताया ना, जिसके 675 आए उसको बायो में लग गए 1 घंटे 20 मिनट, 1 घंटे 20 मिनट, सोचो 80 मिनट बायो में लग गए और बायो में उसके नंबर आ रहे हैं 340। कुछ कुछ नेगेटिव हुए हैं उसके, 4-5 क्वेश्चन जो हैं वो गलत हुए हैं, तो इसके चलते ये हुआ है। फिजिक्स में 180 बाई 180 आ रहे हैं और क्वेश्चंस ऐसा नहीं उसने कम प्रैक्टिस किए थे, लगभग हजारों क्वेश्चंस उसने प्रैक्टिस किए थे, हजारों, फिर भी गलतियां हुई क्योंकि पेपर ही ऐसा था लेंदी टाइप का और कुछ कंफ्यूजन से भरा हुआ पेपर था। जैसे अभी एक क्वेश्चन आएगा इंटरकैलेटेड डिस्क वाला, वो भी काफी सारे बच्चों ने गलत किया है। देखो नेक्स्ट आ जाओ 38, Addition of more solids in a given solution will, simple सी बात है, अगर हम किसी भी सॉल्यूशन में सॉलिड डालते हैं, किसी भी चीज में अगर हम सॉलिड डालते चले जाते हैं तो उसका वाटर पोटेंशियल कम होता चला जाएगा। नेक्स्ट 39, ये क्वेश्चन में दम था, ये क्वेश्चन में दम था। बोला था प्रोथैलस बार बार पढ़ना, देखो आया है प्रोथैलस। प्रोथैलस की बात करें टेरिडोफाइटा में होता है, पहले ये सोच समझ कर लगा लिए तो हमारे पास आराम से आ गया, कुछ करना ही नहीं है ज्यादा। इसमें काफी सारे बच्चे घबरा गए, ये ऊपर के स्टेटमेंट को देखकर बच्चे घबरा गए। ये तुम्हें मिल जाएगा एनसीईआरटी में, ये है तुम्हारा, ये एनसीईआरटी में मिल जाएगा पेज नंबर 38 पे प्रोथैलस है और पेज नंबर 43 पे ये लाइनें मिल जाएंगी जो लिखी हुई हैं, ब्रायो और टेरिडो के बारे में लिखी हुई लाइनें हैं। बस एक देखकर लगा लेना था कि टेरिडोफाइटा में प्रोथैलस होता है, बताया था ना गेमा कप और प्रोथैलस तो सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अच्छा ये भी मैं क्लियर कर दूं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की अगर बात है तो ट्वेल्थ से थे 49 क्वेश्चन और इलेवेंथ से थे 51 क्वेश्चन, तो अप्रॉक्स माने तो 50-50 पूरी तरीके से बैलेंस था पेपर। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इलेवेंथ से कम आता है ट्वेल्थ से ज्यादा आता है, कुछ भी नहीं है ऐसा, बराबर आए थे पेपर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, ये पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, ये भी बार-बार आता है, काफी सारे बच्चों ने इसका प्रैक्टिस कर रखा था पहले से ही। तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस की बात करेंगे तो बस इधर से पढ़ो और इधर से पढ़ो तो बराबर आना चाहिए। तुम छोटे बच्चे को बैठाओ, जो तुम्हारे घर में छोटा बच्चा है उसको बैठाओ, वो भी कर लेगा। मतलब इधर से पढ़ने के बाद भी सेम आना चाहिए और इधर से पढ़ने के बाद भी सेम आना चाहिए। देखो G A A T T C, G A A T T C, इसी चीज को बोलते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। 41 पे आ जाओ। ये क्वेश्चन अच्छा था, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन था ये। फॉस्फोरस साइकिल को एक्सेलरेट करने के लिए, तो जहां फॉस्फोरस होगा वही तो एक्सेलरेट कर पाएगा। आंसर जाएगा वेदरिंग ऑफ रॉक, तो क्योंकि तुमको पता है चट्टानों में सबसे ज्यादा फॉस्फोरस होती है। एनसीईआरटी कहती है रेनफॉल से बहुत कम फॉस्फोरस आ पाता है। 42 देखो, ये भी काफी पॉपुलर क्वेश्चन है। Autosomal linked dominant trait myotonic dystrophy, answer आ गया तुम्हारा 3। चलो भाई ये भी क्वेश्चन पहले भी आ चुका है नीट में, लगाओ, पहले भी आ चुका है ये नीट में। देखो मेटासेंट्रिक है तो डायरेक्ट कहां लगाओगे, मिडिल में। तो बताओ मिडिल में कौन है, तो एक बार पढ़कर देखो सारी लाइनें। इसमें क्लोज टू एंड है, मतलब क्या समझोगे, एक्रोसेंट्रिक, तो बी का क्या लगाओगे, 1। नेक्स्ट टर्मिनल एंड पे तो टीलोसेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक की बात करेंगे तो ये लगा देंगे, मेटा में ये लगा देंगे। आंसर आ रहा है क्या 2 तुम्हारा?
ये भी एनसीईआरटी में इनके तो डायग्राम्स दिए हुए हैं और ऊपर में एक्सप्लेनेशन है एनसीईआरटी का राइट पेज में, सेल वाले चैप्टर में, है ना। तो 43 का आंसर जो है वो है 2। नेक्स्ट है जो 44, ये लंबी चौड़ी लाइनें घबराने के लिए थी बस, हमें तो मतलब था किससे, बस नीचे वाले लाइनों से मतलब था। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, while explaining interspecific interaction of population, plus sign beneficial, minus sign detrimental, zero sign neutral. Which of the following interactions can be assigned plus for one species and minus for the other? Plus और माइनस पूछा है तो प्रिडेशन के लिए हो जाएगा। अभी थोड़े देर पहले ही प्रिडेशन का एक और गया था, याद करो, उसमें कंपटीशन के बारे में बात हुई थी माइनस माइनस, तो ऐसे ही क्वेश्चन वो भी था। 45 देखो, दो स्टेटमेंट हैं, ध्यान से देखो, एक एसर्शन है और एक रीजन है। तो एक तो साफ पता लग रहा है कि लिंकेज से रिलेटेड है लाइन, आंसर क्या आ जाएगा तुम्हारा, ऊपर वाला करेक्ट है, नीचे वाला गलत है। Closely located genes assort independently, तो नीचे वाला लाइन गलत है, तो ये लिंकेज से रिलेटेड एनसीईआरटी की लाइन थी। नेक्स्ट, अगले स्टेटमेंट को देखें, लिपिड्स के बारे में ये सारे स्टेटमेंट हैं, बताना है इसके बारे में। चलो भाई लिप बताओ इसके बारे में, 46 नंबर के बारे में क्या आंसर सबका आ रहा है 4, सी डी ई, देखना जरा यहां पे सी डी ई यहां पे सही है और ए और बी यहां पे गलत हैं। यहां पे फॉस्फोलिपिड होना चाहिए और सैचुरेटेड की बात करेंगे तो वहां ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड वगैरह नहीं देखने को मिलते हैं। तो सी डी ई याद करो ना, ये पूरा का पूरा एक पैराग्राफ है एनसीईआरटी में, बायोमोलिक्यूल्स की तीसरी पेज, उसमें सारी लाइनें लिखी हुई हैं एक एक कर कर, समझे, सारी की सारी लाइनें वहां पे लिखी हुई हैं। तो एक एक लाइन एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट है। 47 पे आओ, transposons can be used during which one of the following. तो ये चीजें एनसीईआरटी में बायोटेक्नोलॉजी की तीसरी पेज में देख सकते हो, वहां पे जीन साइलेंसिंग की बात की गई है। काफी सारे बच्चे इसमें पीसीआर लगा रहे हैं जो कि गलत है, इसमें जीन साइलेंसिंग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 48 पे आ जाओ, स्प्रिंग वुड, प्लांट एनाटॉमी से क्वेश्चन है। स्प्रिंग वुड के बारे में पूछा गया, दो तरह के वुड होते हैं, एक होता है स्प्रिंग वुड, एक होता है ऑटम वुड। तो इसके बारे में तुमको बताना है, तो आंसर क्या जाएगा, सिर्फ इसमें बी गलत है, वहां पे वाइड वेसल्स होने चाहिए जो कि ये गलत है। 48 का आंसर क्या जाएगा तुम्हारा, 3। 49 पे आ जाओ, सी फोर प्लांट्स के बारे में पूछा गया है कि जो उसमें बंडल सीड सेल होता है उनका क्या काम होता है। तो bundle sheath cell to increase the number of chloroplast for the operation of Calvin cycle, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था।
क्योंकि ये क्वेश्चन वैसा क्वेश्चन है ना जो तुम्हें मॉक टेस्ट में जनरली देखने को नहीं मिलेगा ये वाला। हाँ, ये क्वेश्चन मिलता है बंडल सेल के काम वहाँ पे क्या-क्या होते हैं, तो उससे रिलेटेड ये वाला काम अलग पेज में लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। 50 पे आओ, इस बार डायग्राम पूछ लिया गया, पिछले 6-7 सालों का रिकॉर्ड टूट गया, इस बार डायग्राम आ गया। पूछ रहा है यहाँ पे फॉल्स फ्रूट, तो एप्पल में फॉल्स फ्रूट किसके कारण, तो थैलेमस के कारण, सिंपल। तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, थैलेमस, सी रिप्रेजेंट कर रहा है एनसीईआरटी, दूसरा चैप्टर में डायग्राम मिल जाएगा ये। 51 पे आ जाओ, ऊजेनेसिस के बारे में do not hold true for oogenesis, क्या आंसर आ रहा है तुम्हारा, 1 B C E, differentiation of gamete occurs after the completion of meiosis, गलत है ये। इसके बाद सी नंबर देखो, meiosis occurs continuously in a mitotically dividing stem cells population, और ई वाला भी यहाँ पे गलत है क्योंकि ऊजेनेसिस जो है ये तो एम्ब्रियोनिक पीरियड में ही स्टार्ट हो चुका है। ऐसे एक और क्वेश्चन आए हैं नीट में इस बार, ठीक है, तो ये स्टार्ट हो चुका है पहले ही। नेक्स्ट आ जाओ 52 में, माइटोसिस के रेफरेंस में इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो जो स्पिंडल फाइबर्स होते हैं वो सेंट्रोमेयर पर जाकर नहीं जुड़ते, वो तो काइनेटोकोर पे जाकर जुड़ते हैं ना, बिल्कुल। 53, ये भी क्वेश्चन कई बार देख चुके हैं हम लोग, biofortification, strategies for enhancement in food production वाले चैप्टर में दो स्टेटमेंट दे रखे हैं ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के क्वेश्चन है। आंसर क्या जा रहा है, 4। पहला स्टेटमेंट बोला जा रहा है करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट बोला जा रहा है गलत है, ठीक है, क्योंकि बॉडी इसमें अपने ही सेल्स को अटैक करता है तो यहाँ पर नॉट दिया हुआ है इसलिए गलत है, ठीक है। तो 54 का आंसर क्या जाएगा तुम्हारा, 4। 55, मियोसिस के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, which one of the statement is incorrect, answer क्या जाएगा, 2, क्योंकि तुमको पता है मियोसिस 2 में इंटरकाइनेसिस देखने को मिलता है और इंटरकाइनेसिस का मतलब हुआ जी वन के बाद एस के बाद जी टू के बाद अगर बात करें तो यहाँ पे एस की बात नहीं होती है, समझे। 56 पे आ जाओ, इसी में बच्चों ने गलतियाँ की हैं इसी क्वेश्चन में। जैसी देखा वर्टेब्रल कॉलम, अच्छा इंटरकैलेटेड डिस्क, और होता क्या है, इंटरवर्टेब्रल डिस्क होता है, इंटरवर्टेब्रल डिस्क होता है, और यहाँ पे इंटरकैलेटेड डिस्क ये तो कार्डियक मसल की प्रॉपर्टी है ना, इसलिए आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, कार्टिलेज। यहाँ पे कार्टिलेजिनियस ज्वाइंट होती है, तुम पढ़ो ना एनसीईआरटी लोकोमोशन के आखिरी पेज पलटो और उसमें कार्टिलेजिनियस ज्वाइंट के बारे में पढ़ो, पता चल जाएगा। 57, ये तो वही 183 पेज नंबर है जिससे क्वेश्चन आना तय होता है, पेज नंबर 183।
57 नंबर है, आंसर क्या जाएगा? तो आंसर है 2। नेक्स्ट 58 आ गया क्वेश्चन, देखो ये द लिविंग वर्ल्ड से, द लिविंग वर्ल्ड से क्वेश्चन आया, टैक्सोनॉमिकल हायरार्की, ये तो सारे बच्चों ने सही किया होगा, कीप प्लेट क्लीन और फैमिली गेट सीक। 59 कनेक्टिव टिश्यू कौन नहीं है? तो वो न्यूरल टिश्यू है, न्यूरोग्लिया वाला, है ना। 60 पे आ जाओ, in situ conservation refers to. In situ एक ऐसा कंजर्वेशन है जिसमें पूरे इकोसिस्टम को बचाते हैं, एक सीटू में वहाँ से लेकर कहीं और चले जाते हैं, तो इसमें होल इकोसिस्टम को बचाने का काम हम करेंगे। नेक्स्ट पेनिसिलियम की बात करें तो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म में एनसीईआरटी लिखती है कोनिडिया के बारे में, पेनिसिलियम कोनिडिया, सिंपल। नेक्स्ट आ जाओ 62, इन एन इकोलाई स्ट्रेन, ये क्वेश्चन काफी अच्छा था, लैक ओपेरॉन से क्वेश्चन हमेशा आता है, इस बार भी पूछा गया। लैक ओपेरॉन आंसर जाएगा Z Y A genes will not be translated. तो यहाँ पर जेड वाई ए क्वेश्चन का लैंग्वेज में क्या बोला था वो देखोगे तो साफ समझ में आ जाएगा। E coli strain 1 gene gets mutated and its product can not bind the inducer molecule. तो ओवरऑल ये आगे का ट्रांसलेशन नहीं होगा, आगे काम कर ही नहीं पाएगा, सिंपल सी बात है। 63 ये काफी अच्छा इस बार किया है, मतलब ऐसा नहीं होता है कभी, इसमें उलट पुलट किया गया है। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी में ऑटो इम्यून लिख दिया है, माइस्थीनिया ग्रेविस में जेनेटिक डिसऑर्डर लिख दिया है, तो ये गड़बड़ हो गया यहाँ पे। तो ये सबसे मतलब ही नहीं रखना था, क्योंकि एनसीईआरटी लिखती है आर्थराइटिस में इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट्स। 64 लिपीज लूप की बात करें हम तो नॉन मेडिकेटेड आईयूडीज होता है, सिंपल। 65 देखो, ये अदा वाला क्वेश्चन तो हमेशा आता है, वो 4 साल की बच्ची 90-90 एडीए डेफिशिएंसी। जब राइट साइड पलटोगे बायोटेक्नोलॉजी में, आखिरी की लाइनों को देखोगे, आखिरी की लाइनें आंसर गई हैं इसमें, genetically engineered lymphocytes are not immortal cells. 66 में देखो, ये भी अच्छा क्वेश्चन था, मतलब अच्छा लगा ये क्वेश्चन देखकर, थोड़ा सा दिमाग लगाना था इसमें। Which of the following function is not performed by secretions from salivary gland? तो डाइजेशन ऑफ डाइसेकेराइड्स तो ये नहीं करेगा ना, क्योंकि अगर सैलिवरी ग्लैंड से सलाइवा निकलती है तो वो पॉलीसेकेराइड को करेगा ना, डाइसेकेराइड तो आगे इंटेस्टाइन में जाकर होगी। 67 क्रॉप और गिजार्ड कहाँ मिलते हैं? तो एनसीईआरटी लिखती है एव्स वाले में मिलती है, तो एव्स का कैटेगरी चूज कर लेना था, तो ऊपर में तीनों एव्स वाले मिल रहे हैं, पावो, सिटाकुला और कॉर्वस।
67 हो गया, 68, ये भी बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है, ऑस्टियोपोरोसिस का हमेशा आता है, ऑस्टियोपोरोसिस। तो ऑस्टियोपोरोसिस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंक्रीज्ड से सारा गड़बड़ हो गया, एसर्शन करेक्ट है, रीजन गलत है। क्वेश्चन नंबर 69, टेगमिना, याद करो टेगमिना। टेगमिना की बात करेंगे तो मेसोथोरैक्स हो जाएगा और जो अगला होगा वो मेटाथोरैक्स होता है। तो ये फर्स्ट पेयर ऑफ विंग्स है ये यहाँ पे। 70 पे आ जाओ, ये भी काफी पॉपुलर लाइन है, याद करो कि वर्टेब्रल जो वर्टेब्रेट्स हैं वो कॉर्डेट्स, मतलब ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है। All vertebrates can be chordates but all chordates are not vertebrates. तो ये लाइन अगर देखें हम तो ये लाइन सही है। Notochord is replaced by vertebral column, तो ये लाइन हम देखें तो ये भी सही है। तो दोनों के दोनों लाइन बिल्कुल सही है। 71 माइकोप्लाज्मा आ ही गया। माइकोप्लाज्मा के बारे में कहा गया है कि can pass through less than 1 micron filter size, और माइकोप्लाज्मा और बैक्टीरिया विद सेल वॉल। अब देखोगे तुम यहाँ पे तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं क्या? नहीं, पहला स्टेटमेंट सही है क्योंकि अगर इसकी बात करें तो 0.1 से लेकर 0.3 तक का होता है। एनसीईआरटी ने दो डेटा लिख रखे हैं, इधर वाले पेज में अलग है, उधर वाले पेज में अलग है, तो छोटा तो है, तो आराम से अगर 0.1 से 0.3 है तो आराम से जा सकता है उसके थ्रू, ठीक है, पास हो सकता है। और माइकोप्लाज्मा और बैक्टीरिया विद सेल वॉल नहीं होती ना, तभी तो ये प्लियोमॉर्फिक होती है, अपना शेप बदल सकता है। तो statement 1 is correct but statement 2 is incorrect. दो स्टेटमेंट को देखो, fatty acids and glycerols can not be absorbed in the blood, तो दोनों के दोनों लाइनें यहाँ पे सही हैं बिल्कुल। ये दोनों लाइनें तुमको एनसीईआरटी में मिल जाएँगी। अभी मैं जब टेलीग्राम पे अपलोड करूँगा ना, एक एक क्वेश्चन तुम देखना, आज देखो कल देखो, एक एक क्वेश्चन देखना, बिल्कुल मजा आ जाएगा तुम्हें कि एनसीईआरटी से कैसे क्वेश्चन बनाई गई है। 73 देखो, 1.1 मीटर का पूछा गया, सीधे आधा कर दिया गया, तो 6.6 point six into ten to the power nine, आधा कर दिया तो 3.3 into ten to the power nine base pair. आ जाओ नेक्स्ट, अभी था ना एक क्वेश्चन ऊजेनेसिस, तो ऊजेनेसिस तो स्टार्ट पहले ही हो चुका है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टेज में ही स्टार्ट हो चुका है। 75 excretory product and their elimination, पहली पेज की आखिरी लाइन है ये, इसमें बर्ड्स के बारे में बात की गई है, पावो, पीकॉक। 76, ये भी क्वेश्चन हर बार आता रहता है मॉक में, याद करो। 100 एमएल है तो 5 एमएल जाएगा वहाँ पे O2।
77 कंडक्टिंग पार्ट का कौन सा not the function of conducting part of respiratory system. तो वो अगर कंडक्टिंग का पार्ट नहीं है तो वो फिर किसका पार्ट है? एक्सचेंजिंग वाले का पार्ट है। 78 पे आ जाओ। यहाँ पे ना इनटू तो पहले नहीं होना चाहिए था, ठीक है, वैसे ये सही है, स्पर्मिएशन सेमिनिफेरस ट्यूबुल से निकलकर जो आती है, वैसे ये गलत है लाइन, अगर लाइन के लैंग्वेज को देखें हम तो गलत है ये, और ये तो ऐसे ही गलत है, ठीक है। ये स्पर्मेटिड से स्पर्म की बात करेंगे हम, स्पर्मेटिड से स्पर्म की बात यहाँ पे होती है, ऊपर वाला वैसे गलत है अगर मैं कहूँ तो, तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट मानकर चलो ना गलत है, ठीक है। तो आंसर तुम्हारा 3 भी हो सकता है और 4 भी हो सकता है तुम्हारा, क्योंकि एनसीईआरटी तुम पढ़ोगे ना, इसका मतलब देखो क्या निकल रहा है, the release of a sperms into the seminiferous tubule. तो ये बोल रहा है कहीं ना कहीं सेमिनिफेरस ट्यूबुल में आता है, और सेमिनिफेरस ट्यूबुल से निकलना स्पर्मिएशन कहलाता है, समझे? तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट तुम मान सकते हो गलत है, लेकिन एनटीए क्या पता क्या करे। तो वैसे 4 और 3 दोनों वैसे सही है, लेकिन एग्जैक्ट मेरे तरफ से पूछो तो ये 3 नंबर इसका सही है। एक बार एनसीईआरटी में लाइन चेक करना, तुम्हें खुद आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो 4 और 3 तुम दोनों मानकर चलो। अब एनटीए क्या आंसर देता है उसके अकॉर्डिंग हम लोग देखेंगे। 79 डायरेक्ट क्या पूछ रखा है, मीन कैरेक्टर वैल्यू, क्या लगाएँगे answer, directional change. NCERT Hardy Weinberg का राइट साइड तुम देखना, राइट साइड में चेक करना, साफ लिखा हुआ है थियरी में डायरेक्शनल चेंज, ठीक है। 80 पे आ जाओ, question number 80, the coagulum is formed of network of threads. Thrombin नहीं होता वहाँ पे, फाइब्रिनोजेन वाली बात होती है, तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है, और दूसरा तो तुम जानते ही हो, spleen is graveyard of RBC. 81 पे आओ, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में ना इनकरेक्ट पूछा गया है तुमसे, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में अगर हम देखें तो prokaryotes only R E R are present, तो ये गलत स्टेटमेंट यहाँ पे है, क्योंकि प्रोकैरियोट्स में तो देखने को मिलता ही नहीं है कोई भी सेल ऑर्गेनेल इस तरह का। नेक्स्ट 82, अ डिहाइड्रेशन रिएक्शन, ये भी बायोमोलिक्यूल का क्वेश्चन है, क्योंकि पानी अगर उसमें से निकल गया तो पानी निकल गया तो फॉर्मूला माल्टोज का क्या होगा, तो C twelve H twenty two O eleven, ध्यान रखेंगे इस चीज को, माल्टोज के बारे में ये बात है। तो ये स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम आराम से कर सकते हैं, पानी के मॉलिक्यूल को वहाँ से हटा सकते हैं, डिहाइड्रेशन रिएक्शन है क्योंकि। 83 ये एनसीईआरटी में दे रखा है, आराम से किया जा सकता है।
आ गया आंसर सबका 0.1 ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन वाले चैप्टर में पॉपुलेशन वाला पैराग्राफ में है। 84 detritivores break down detritus into a smaller particle, हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने को फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। 85 दो स्टेटमेंट हैं, दो स्टेटमेंट हैं बायोटेक्नोलॉजी के, पहला स्टेटमेंट और दूसरा स्टेटमेंट, दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं। एनसीईआरटी चेक करना आराम से मिल जाएगा। एनसीईआरटी में पेज नंबर ये मिलेगा 196 और 197 पे क्लास ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में। 86 पूछा गया नॉट ट्रू, नॉट ट्रू पूछा गया है तुमसे, आंसर जाएगा ये होमोलोगस नहीं, ये एनालॉगस को रिप्रेजेंट करते हैं। ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। पूछा गया था तुमसे करेक्ट कौन सा है इसमें, बताओ भाई करेक्ट कौन सा है। ये कार्डियक साइकिल से अच्छे अच्छे लाइन दिए गए हैं, ये वाला स्टेटमेंट जो है तुम्हारा वो करेक्ट है, बाकी सारे के सारे स्टेटमेंट गलत हैं। 88 पे आ जाओ, 88 पे 60 मिनट्स के बाद एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, 20 मिनट, 40 मिनट, 60 मिनट, तो उसमें क्या बात करेंगे हम, 60 सेल्स देखने को मिलेंगे वहां पे। 89 इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है एक्वायर्ड इम्यूनिटी के बारे में। एनसीईआरटी लिखती है innate immunity is non specific, तो ये तो सही स्टेटमेंट गलत हो गया। एक्वायर्ड तो स्पेसिफिक होगा जो हमने जिंदगी में अचीव किया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2। स्टेटमेंट 1 गलत है, स्टेटमेंट 2 सही है। स्क्रबर क्योंकि SO2 के लिए होता है तो ये तो बात इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर के बारे में है, और बाकी पार्टिकुलेट मैटर की अगर हम बात करें तो can not be removed by scrubber क्योंकि वो ईएसपी से रिमूव होगा। इन्वायरमेंटल इशू की दूसरी पेज में देखोगे लाइनें मिल जाएंगी तुमको स्क्रबर और ईएसपी से लिखी हुई। पैराथायरॉयड हार्मोन का यहां पे बताना है कि कौन सा यहां पे इफेक्ट नहीं है। पैराथायरॉयड हार्मोन का पीटीएच का पूछा गया है तुमसे, आंसर क्या जा रहा है बीडीई, बीडीए। ये चीजें ध्यान रखेंगे यहां पे। यहां पे डिक्रीजेस की जगह सब जगह इंक्रीजेस होगा और यहां पे डिक्रीज मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, तो ये चीजें देखोगे तो मिल जाएगा। 92 पे आ जाओ। ब्रोंकियोल्स जैसे ही देखा, ब्रोंकियोल्स जैसे ही देखा सिलेटेड एपिथेलियम लगाया, गॉबलेट सेल देखा तो म्यूकस लगाया, म्यूकस नहीं है तो ग्लैंडुलर टिश्यू लगाया। टेंडन की बात अगर हम करें तो डेंस रेगुलर में चला जाएगा और एडिपोज लूज कनेक्टिव टिश्यू में चला जाएगा। आंसर आ गया सबका 4 3 1 2।
Next, not desirable feature cloning vector का, तो प्रेजेंस ऑफ टू और मोर रिकॉग्निशन साइट, ऐसा है ही नहीं फीचर इसका। आंसर जाएगा 93 का 1। बायोटेक से काफी क्वेश्चंस इस बार थे। 94 साइनेप्स से क्वेश्चन पूछा गया। 21 नंबर चैप्टर साइनेप्स से क्वेश्चन पूछा गया है। आंसर क्या जाएगा? Impulse transmission across a chemical synapse is always faster. तो केमिकल तो स्लो होगा ना, जो हमारी बॉडी में सबसे कॉमन है, इलेक्ट्रिकल रेयर है हमारी बॉडी में। 95, if a colour blind female marries man whose mother was also colour blind, chances पूरी तरीके से क्या है? 100%। ये तो काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, कुछ सोचना भी नहीं है इसमें। 96 लगाओ, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है, करेक्ट स्टेटमेंट तो साफ पता लग रहा है साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी की बात करें तो मोनरा में ही आता है। माइकोप्लाज्मा के पास अगर देखें तो सेल वॉल नहीं होता, एक और क्वेश्चन था ऐसा। बैक्टीरिया में हेटेरोट्रॉफिक ऑटोट्रॉफिक दोनों मिलते हैं। कई बच्चे समझ गए ना क्या एग्जाम में एक्सक्लूसिवली हेटेरोट्रॉफिक का मतलब बोल रहा है कि वास्ट मेजॉरिटी में हेटेरोट्रॉफिक है, नहीं, एक्सक्लूसिवली का मतलब होता है क्या पूरी तरीके से हेटेरोट्रॉफिक है, तो गलत है ना। स्लाइम मॉडल्स की बात करें तो प्रोटिस्टा वाले में आएगा ना। 97 पे आ जाओ, 97 ये जीन फ्रीक्वेंसी का भी क्वेश्चन अच्छा खासा रहता है। लीनियर क्रोमोसोम की बात की जा रही है, आंसर क्या होगा? ए सी बी डी। आराम से इसमें कैलकुलेट करना होता है, जैसे ए सी दे रखा है तो 5% दे रखा है, बी सी है तो यहां पे 15% है, और बी एंड डी है तो यहां पे 9% है, और फिर लास्ट में देखोगे ए एंड बी तो 20%, और सी एंड डी की बात करें तो 24% दे रखा है, और ए एंड डी की बात करें तो 29% दे रखा है। इतने सारे वैल्यूज हैं, ठीक है। एक बार मैं चेक कर लेता हूं वैल्यूज सही लिखे हुए हैं ना, हाँ बिल्कुल। तो ये तुम देख रहे होगे, तो इतने सारे वैल्यूज तुम्हारे पास हैं, तो आराम से तुम इनमें कैलकुलेट भी कर सकते हो। 15 प्लस 5 तो टोटल हो जाएंगे तुम्हारे पास 20। तो देखोगे तुम तो ए सी बी डी ये तुम्हें देखने को मिलेंगे। ऐसे पता है ना तुमको कैसे करते हैं ये, पहले ए जाएगा फिर सी जाएगा फिर यहां पे बी है, तो फिर देखना होगा कितना वैल्यू दे रखा है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस क्लास में किए हुए हो तुम। 98 में करो कंट्रासेप्शन का मेथड। लैक्टेशनल एमेनोरिया की बात करेंगे तो एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात होगी, इंट्रायूट्राइन डिवाइस की बात है, कंट्रासेप्टिव पिल्स और डायफ्राम है, तो डायफ्राम तो पूरी तरीके से कवर कर देगा। कंट्रासेप्टिव पिल्स की बात करें हम तो इनहिबिट कर देगा ओवुलेशन को और आईयूडीज फैगोसाइटोसिस कर देगा। आंसर आ रहा है 4 1 2 3।
चलो भाई सही है, 4 1 2 3, ठीक है, 99 पे आ जाओ। ये भी बड़ी सारे बच्चों ने गलत किया इसमें, इसमें बोल रहे हैं जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन के बारे में, तो सिर्फ एक ही इसमें ऐसा है कि जो जेनेटिकली वाले की बात यहाँ पे की गई है, और बाकी सब में कुछ ना कुछ तुमको खामियाँ मिल जाएँगी। एनसीईआरटी में ये तुमको मिल जाएगा 210 और 211 पेज नंबर में क्लास ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 100, ये एक मिसलेनियस क्वेश्चन था, हर जगह की छोटी-छोटी चीजों को उठाया गया था। ग्लाइकोजेन के बारे में बात करें तो एक स्टोरेज प्रोडक्ट होता है, तो ए का आंसर देखें अगर हम, तो ए का आंसर 4 चला जाएगा, ए का आंसर 4 चला जाएगा, तो ये या ये चांस है। ग्लोबुलिन की बात करें हम तो ग्लोबुलिन तो होता है एंटीबॉडी, तो बी का आंसर क्या जाएगा, 3, बी का आंसर 3 आ गया तुम्हारा आंसर 1। ये टोटल 100 क्वेश्चन थे। अभी मैं ये टेलीग्राम पे अपलोड कर दूँगा, जो एक एक क्वेश्चन का पूरा का पूरा डिटेल है इसमें, है ना, तो ये मैं अपलोड कर दूँगा तुम्हारे साथ, तो इसको देख लेना कितने क्वेश्चन कहाँ से थे, वो तुम्हें आइडिया लग जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई, जो हो गया सो हो गया, हम उसको जाकर फिर से करेक्ट तो कर नहीं सकते। अब जो भी हमें एक साल मिला था अब करेक्ट कर नहीं सकते। तो पहले तो तुम ये स्कोर बताओगे तुम्हारे आ कितने रहे हैं आउट ऑफ 720। मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आ क्या रहे हैं। 720 में अगर 600 प्लस आ रहे हैं तो तुम कहीं ना कहीं सेफ जोन में हो। अगर सिक्स, 600 से कम है तो सेफ जोन में नहीं हो तुम। बाकी कैटेगरी मैटर करता है, 580, 575 तक भी सिलेक्शन हो सकता है कैटेगरी के बेसिस पे। लेकिन जिन बच्चों को लग रहा है कि अब उनका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि 601 क्राइटेरिया मेन है, कट ऑफ इसी के ऊपर ही रहेगा, 610 के आसपास रहेगा कट ऑफ इस बार। हर साल क्योंकि कट ऑफ बढ़ रहा है, इस पर बच्चे भी ज्यादा थे, और इस तरह आएगा तुम्हारा 610 के आसपास कट ऑफ जाएगा इस बार का, इस तरह उम्मीद लगाई जा रही है 610 के आसपास, ठीक है। अगर तुम्हें लगता है कि नहीं मुझे मेडिकल फील्ड को नहीं छोड़ना है, मुझे मेडिसिन ही करना है लाइफ में, मुझे डॉक्टर ही बनना है, तो 2023 की तैयारी करना। लेकिन लगता है नहीं अब मुझसे मेहनत नहीं होती है, मुझे पता भी नहीं चला मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ। अगर तुम्हें पता है कि मेरा सिलेक्शन इस वजह से नहीं हुआ, अगर तुम्हें गलतियों के बारे में पता है और वो गलती अगर सुधारी जा सकती है तभी ड्रॉप लेना, वरना ड्रॉप मत लेना। क्लियर मैंने कह दिया है। अगर तुम्हें पता है कि तुमने कौन सी गलती की थी 2022 के लिए, अगर वो गलती सुधारी जा सकती है तो 2023 के लिए तैयारी करना, वरना तैयारी मत करना।
ठीक है, क्योंकि पता ही नहीं चल पाएगा तो फिर उसका बेनिफिट क्या है, फिर एक साल ऐसे वेस्ट हो जाएगा। सबसे अच्छा वही है, अगर तुम चाहते हो कि हाँ मुझे मेडिकल की तैयारी करनी है तो आगे की तरफ बढ़े, मैं तुम्हारे साथ हूं। 2023 के लिए जल्दी ही मैं बैच लॉन्च कर रहा हूं और ये बैच आ रही है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से। एक हफ्ते का बस टाइम तुम्हारे पास है, एक हफ्ते में बैच स्टार्ट हो जाएगा और इस बैच को हम लोग पूरी तरीके से, इसमें सब कुछ होने वाला है। इसमें क्या होने वाला है, अब जो एनटीए का नया पैटर्न है, जो इस बार का पैटर्न हमने देखा, उसके बेसिस पे क्लास में एमसीक्यू ज्यादा से ज्यादा लगाना है। और हम लोग ये करते भी हैं। कोई बच्चा जो मेरी क्लासेस करता है प्लस पे, उसको पता होगा कि एमसीक्यूज खूब मैं करवाता हूं। मैं थियरी पे भी विश्वास करता हूं और एमसीक्यूज पे भी विश्वास करता हूं, क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर कोई बच्चा इसमें होगा कमेंट में तो उसको पता होगा, अगर अभी कोई बच्चा होगा यहां पे तो, तो एमसीक्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है। कितना तुमने समझा इसी से तो पता चलता है, वरना थियरी तो पूरी जनता पढ़ती है। और पढ़ना अब क्या है, सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी। मैं क्लास में ही एनसीईआरटी करवाता हूं, यह भी पता होगा तुम्हें। एक एक लाइन हम लोग क्लास में ही पढ़ते हैं, बायोलॉजी एनसीईआरटी की एक एक लाइन, क्वेश्चंस क्लास में, ज्यादातर चीजें क्लास में हो जाएंगी। घर पे तुम्हें जो डीपीपी में होमवर्क दिए जाएंगे, एनपीपी में, बस वो करना है, ठीक है। और तुम्हारा रेगुलर होमवर्क का चेकअप होता रहेगा कि तुमने होमवर्क किया या नहीं किया। क्लास में डेली पूछता रहूंगा। उसके बाद जो भी तुम्हारे पे नजर रखी जा सकती है वो नजर रखूंगा। 25 जुलाई से हो रहा है स्टार्ट और ये हैं एडुकेटर्स फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के। ये तो 6 एडुकेटर्स तुम्हें अभी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। Unacademy पे टोटल 100 से ज्यादा एडुकेटर्स अवेलेबल हैं। तो अगर तुम्हें लगता है कि हाँ भाई मुझमें वो जुनून है, बस अब मुझे वो चाहिए, किसी तरीके से मुझे मेडिकल की एक सीट चाहिए, तो बस चैंपियंस बैच स्टार्ट हो रहा है। 2023 के चैंपियंस बनने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाओ। ये है मेरा व्हाट्सएप नंबर six two zero nine four double one two eight zero. उस अगर तुम्हें सिलेक्शन चाहिए और तुम्हें चाहिए कि मेरे साथ जुड़कर तुम्हें सिलेक्शन चाहिए, क्योंकि मैं ये गारंटी लेकर चल सकता हूं कि कोई भी बच्चा अगर मेरी रेगुलर क्लासेस प्लस पे करता है तो 360 बाई 360 कोई नहीं रोक सकता इसका। अब हाँ, 360 ना आए तो ये गलती फिर तुम्हारी है। अगर बस जितने भी क्वेश्चंस मैं करवाऊं, एनसीईआरटी पढ़ते टाइम मेरे साथ रहना और बाकी जो डीपीपी में क्वेश्चन देता हूं, बस ये तीन ही तो काम करने हैं 360 के लिए। बहुत ज्यादा काम नहीं करना होता है कि ट्रूमेंस भी पढ़ना है और अदर बुक्स भी पढ़नी है, एमबीबीएस की फिजियोलॉजी पढ़नी, कुछ नहीं पढ़ना है। ये तीन चीज से सिलेक्शन हो जाएगा और बायो में 360 बाई 360 और फिजिक्स और केमिस्ट्री के तुम्हें अच्छे एडुकेटर्स दिख ही रहे हैं। बात समझ में आ गई? ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे सेंड करना हैशटैग चैंपियंस अगर तुम्हें चाहिए कि हां मुझे सर इनरोल करना है, मुझसे बात करना, ठीक है। हैशटैग चैंपियन कर कर तुम मेरे पास मैसेज कर देना व्हाट्सएप पे, अगर तुम्हें लगता है कि हाँ सिलेक्शन चाहिए मुझे सर, और बस आपके गाइडेंस में मुझे सिलेक्शन चाहिए, तो हैशटैग चैंपियन कर कर व्हाट्सएप पे तुम मैसेज सेंड कर देना। 25 जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है। SUBSCRIPTION लेते टाइम तुम्हें कोड तो पता ही है, कोड तो हर एक बच्चे को पता है कि कोड क्या यूज करना है, KUMARLIVE। और अभी डिस्काउंट 20% का चल रहा है। कितना डिस्काउंट है? 20% का डिस्काउंट चल रहा है। मतलब तुम अगर SUBSCRIPTION अभी लेने वाले हो एक साल का, तो एक साल का प्लस का SUBSCRIPTION का कॉस्ट जो आ रहा है वो आ रहा है चौंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए अभी का। और पहले कॉस्ट कितनी आती है? तैंतालीस हजार। तो अभी 20% का डिस्काउंट चल रहा है, तो तुम सेव कर रहे हो आठ हजार सात सौ पचास रुपए। अगर तुम चाहते हो मुझे आइकॉनिक का SUBSCRIPTION चाहिए, साठ हजार। अगर तुम्हें लगता है कि नहीं फाइनेंशियल थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, मैं कहूँगा आइकॉनिक की तरफ मत जाओ, इसके तरफ जाओ। लेकिन अगर तुम्हें लगता है कि हाँ मेरे फाइनेंस वगैरह सब कुछ अच्छे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैं कहूँगा आइकॉनिक की तरफ जाओ। प्रेशराइज नहीं करना है गार्जियन को, ठीक है। उनसे एक अटेम्प्ट मांगो, पापा 2023 के लिए बस ये आखिरी अटेम्प्ट मुझे दे दो। अगर तुम्हें लगता है कि जुनून है, पापा भी तुम्हारी आँखों में देखेंगे जब, तो आराम से एक साल का वो दे सकते हैं कि हाँ भाई एक साल का कर लो। लेकिन तुम्हें लगता है, तो मैं बार बार कह रहा हूँ, लगता है तभी तैयारी करना, वरना बिल्कुल तैयारी मत करना, नहीं तो किसी कोर्स में एडमिशन ले लेना। लगता है थक गए भाई, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, चार साल हो गया, थक गए। लेकिन जो अभी ट्वेल्थ पास किए हैं वो तो एक अटेम्प्ट ले सकते हैं, और बाकी जो दो तीन साल भी कर चुके हैं उनको लगता है ये 2023 मेरा एक आखिरी अटेम्प्ट होगा, तो तुम्हें जाना चाहिए 2023 के लिए, ठीक है। बाकी सारा चीज तुम पे डिपेंड करता है, अच्छे से गार्जियन से बात करो, वो सब कुछ तुम्हें आराम से बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं कहूँगा ये SUBSCRIPTION तुम्हारे लिए बेस्ट है, और बाकी ये उनके लिए जो चाहते हैं कि हाँ जितने भी फैसिलिटीज Unacademy पे मिलती है मुझे सारा का सारा चाहिए, तो ये तुम्हारे पास है फिफ्टी नाइन थाउजेंड ट्रिपल नाइन का। और बाकी अभी ये ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, तो ये काफी सस्ता है इसके कंपैरिजन में। तो आराम से तुम नीट की जर्नी जो है हमारे साथ स्टार्ट करो 25 जुलाई से, और ये 20% का ऑफर 22 जुलाई तक का ही है। 25 जुलाई को मिलते हैं तुम्हारे साथ Unacademy प्लस पे, एक नए जर्नी की शुरुआत करते हैं। बायोलॉजी में 360 बाई 360 का टारगेट करते हैं और AIIMS में सिलेक्शन की सोचते हैं। अब अगर पहले चलो कोई और मेडिकल कॉलेज तुम्हें मिलता, इस बार चलो तुम्हारा आ भी जाता 600 नंबर, कोई मेडिकल कॉलेज मिल भी जाता, इस बार AIIMS का तो सोच सकते हो ना। एक साल है तुम्हारे पास, करीब करीब 365 दिन है तुम्हारे पास। अगर एक एक दिन को अच्छे से यूटिलाइज किए तो मैं अभी भी कह सकता हूँ कि अभी भी तुम AIIMS में जा सकते हो, अभी भी दिल्ली AIIMS में पहुँच सकते हो, जिसे the heaven of medical studies कहा जाता है, जन्नत है वो मेडिकल स्टडीज के लिए।
तो अभी भी तुम वहाँ सिलेक्ट हो सकते हो, बस तुम्हारे तरफ से जुनून चाहिए, मैं तुम्हारे पीछे हमेशा खड़ा हूँ। ठीक है, व्हाट्सएप पे तुम मैसेज सेंड कर देना अगर तुम्हें चाहिए कि मेरे साथ तुम तैयारी करो। नंबर वगैरह सब मैंने बता रखा है। मिलते हैं 25 जुलाई को। 25 जुलाई को बैच स्टार्ट हो रहा है, बिल्कुल नई शुरुआत, नए चैप्टर द लिविंग वर्ल्ड के साथ, नए तरीके से इस बार पढ़ेंगे हम लोग 2023 बैच के लिए। बिल्कुल तुम्हें लगेगा सब कुछ बदल गया है। अब जब एनटीए ने कह ही दिया है कि एनसीईआरटी इस तरीके से पढ़ना है, हर एक वर्ड हर एक लाइन पढ़ते ही थे पहले, क्वेश्चंस पे और ध्यान देना है हमें और अच्छे से एनसीईआरटी को पढ़ना है हमें। ठीक है, तो मिलते हैं 25 जुलाई को Unacademy प्लस पे। रात में हमारी क्लास की टाइमिंग 10 बजे से रहेगी। बायोलॉजी की द लिविंग वर्ल्ड पहला चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, 38 चैप्टर है। सिलेबस का पूरा शेड्यूल दे दूँगा, कब तक कंप्लीट होगा, क्या होगा, जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे और मैक्सिमम रिवीजन हम लोग इस पर करने वाले हैं। Okay, bye bye, thank you. अपना ख्याल रखें और अपने चाहने वालों का भी। वीडियो को लाइक कर देना और ये वीडियो को शेयर जरूर करना। जो लोग चाहते हैं वो 2023 में वो तैयारी करें और नीट का ये जो पूरा एनालिसिस है वो देखें। Bye bye, thank you.